भाई गोपी चंदी आज यो तुमने कैसा बनादारण कर रख्या मेरी बाता का आदेश हुआ बहना कि गोपी चंद जा तू अमर हो जया और बगवान का भजन कर और इस जोगी के भाने को और अपने तन पे दार ला अच्छा मा ने आदेश दिया और तुम जोगी बन गए ब देखिया मैंने सब कुछ इस प्रमात्मा के हावले करके अमने मा का आदेश मान के ये चोला पहना है बहना अच्छाम दीजिए मुझे भाई को पीचंद इसी बात ना कर अभी भी कहरी हो मांचा और करना चला जा गर्चा माल ले मेरे गुरू बाईयों में मेरी इजित रह जागी वन्यू कहा कि अमना पीक मंगवावा गुरू जी इसको पीचंद के त्वारा कभी भूक नहीं मंगवाता आज मेरे बैया मेरी इजित रह जागी एक मुठी बीक की गाल दे बैना मैं भी अपनी इजित कमा बाई श्या पॉन सी विबदान पड़ी तेरे पैं जो तन में यो बाणा दाणन करना क्या है बीक मांगता फिर रहा मेरी कुछ बात सुन ले तू कुछ कहना चाहती हूं पिलकुल कहना चाहते हूं कहीए अपनी बाद सुनिए मेरी बाद हे गोपी चंदे बीरी मेरे तन यो के हाल बणाया अरभी की गहा लेते चंदेरा वले मैं जोगी बने के आया हो मैं लोगी मने के आया ये गोपी चंदे बीरी मेरे रतना लोगे हाल बणाया अरभी के गहाले ते चंदेरा वले मैं जोगी बने के आया जोगी जोगी बने के बने के आया पूंड पुणाया आजी तने जिसी शिर बेता जीद रेता बीती बताने भूले जब है ना तेरा बैया यादी करे था वो तेरा बैया राजे करे था बना रे बिखारी महाराजा तेरी जगते लिहाजी करे था परतिवंजी का हर बैचा मेरे पे ना जिकरे था वो मेरे पे ना जिकरे था भस मेर मांगरी घर हांडरे तरु सोने जैसी काया उन भी के गाले दे चंदेरा बढ़े मैं चोगी पढ़े के आया आयारे मैं चोगी पढ़े के आया भईया गोपी चंदी इतना बड़ा राजपाठ है इसको ऐसे ही छोड़ दिया इसकी रक्षा कौन करेगा देख इतने बड़े राजपाठ में मेरे मंतरी दास दासी भोग से है वो इसकी रक्षा कर लेंगे वहना और उस प्रम्पिता प्रमातमा के हवाले सब कुछ छोड़ के मैं जोगी बाबा का वहाना ही दाना कर लिया और मैं तो उस प्रमातमा के भजन करूँगा और उस प्रमातमा के गुणगा देख भाई इसी बात ना कर तेरा राजपाठ है उसको जाके समाड़ ले उस माता को समाड़ ले मेरी बास सुने भाई राज बाटे रजी थानी छोदी के विपदा पड़ी वावी रपर में स्वरी का रपर में स्वरी का बजने करूँग मैं बढ़ जोगी तब तारी किसी के उपरी सबरी करे मरे रो रो के महतारी उस माता ने का दे से दिया है मरे बेटे बनो रे पुझाई कैसे न्यारा कर दिया जिसे नरे बेटे पारे के जाया मैं पीके गाले दे चंदरा मने मैं चोगी पड़े के आया मैं चोगी पड़े के आया मैं चोगी पारे के आया कार्ट के बारे में नहीं सोचा लेकिन आपको उन सोल या रानियों के बारे में तो सोचना चाहिए था देखिए जो जैसा करम करता है वैसा इन्सान जैसा इन्सान करम करता है वैसा वो भगवान फल देता है इन्सान को करम करने की इच्छा रखनी चाहिए ना कि किसी फल की इच्छा रखनी चाहिए मेरी वाद सुन ले भाई है यह अपनी वाद किसी तरिया तिली ने डाटेगी गर में सोले राणी किर करमों के अनों सारे भोगी ते सुके दुखी सभी रे पिराणी जाल बतने की डटती कोडा चड़ती हुई रे जवानी इरसाइम और साधिना से सभी मिटी जाती परशानी हो सभे मिटे जाकी परशानी दिली पे मारी चोटी खोटी ते जून को तरबाया अप्री की गाले थे सते रामले में जोकी बड़े के लिए आनी में तो की बड़े के आनी में अप्रे थे जानी में जाती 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 बड़े के लिए ऑया करता बाई अगर तुई जोगे बढ़ जाएगा तो मेरे बात कौन बरने आएगा देख साइद तुझे चंद्रावल साइद तुझे वह पता नहीं कि उस अर्नन्दी के भी कोई बाई नहीं था अच्छा उसका भी स्री कृष्ण बगवान ना बात करया था और उसी परकार से अगर पहन का खयाल निये तो कोई बात नहीं लेकिन अपनी बारे कन्याओं का तो खयाल रखे उनका कन्यादान कोन करेगा तई अपनी बात और मेरा जबाब सुने मेरी बात बिन भाईया के पीहर में कुण तेरा आतर मानी करेगा तेरती रच धर ले बहने लाटेली हर तेरा जानी करेगा बारे कन्या तेरे बिन कुण कन्यादान करेगा फिर सबी का माल की रखे वाला रखे साब की वानी करेगा हे अद भूती हरे रावे बसे लाए इस बर भूती माला वो पी के गाले दे जबरा मले में चोगी बने के आया में चोगी बने के आया में चोगी बने के आया